नमस्कार, wonderful morning to all my lovely viewers. स्वागत है आपका आपके अपने morning live show Bihar Bihan में। और नए दिन की शुरुआत हो चुकी है। आज दिन है मंगलवार। हम उम्मीद करते हैं कि आज का पूरा दिन आपके लिए मंगलमय हो और शुभ हो। तो चलिए इसी उम्मीद के साथ, इसी खुशनुमा उम्मीद के साथ हम अपने कार्यक्रम का आगाज़ करते हैं। और जब हम अपने कार्यक्रम का आगाज़ करते हैं, आप बखूबी जानते हैं, कार्यक्रम के प्रारंभ में, शुरुआत में हम आपको महापुरुषों के द्वारा कहे गए कुछ अनमोल वचन, कुछ अच्छे थॉट्स आपके साथ साझा करते हैं, ताकि उन अनमोल वचन, उन अच्छे थॉट्स को हम अपने जीवन में अगर आत्मसात करें या फिर उनसे कुछ सीखने की कोशिश करें, उनसे कुछ प्रेरणा लेने की कोशिश करें, तो जिससे हमारे जीवन में कुछ तब्दीली, एक अच्छी तब्दीली हमें देखने को मिले। तो चलिए आइए नजर डालते हैं अनमोल वचन पर।
महात्मा गांधी ने कहा था, व्यक्ति अपने विचारों से निर्मित प्राणी है। वह जो सोचता है वही बन जाता है।
आज भी हमारे स्टूडियो में एक विशिष्ट अतिथि मौजूद है, जिनसे हम बातचीत करेंगे, उनके जीवन के छुए अनछुए पहलुओं के बारे में हम आपसे चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम उनका स्वागत करते हैं। आज हमारे साथ हमारे कार्यक्रम में मौजूद हैं विद्यापति चौधरी जी। आप प्राचार्य हैं PMCH के। सर, आपका हम बहुत बहुत स्वागत करना चाहेंगे हम अपने कार्यक्रम बिहार बिहान में।
मैं अपने बिहार बिहान के दर्शकों को स्वागत करना चाहूँगा। मैं अभी वर्तमान में प्राचार्य पटना मेडिकल कॉलेज हूँ और हम लोग यही प्रयास रहता है कि हमारी जो गरीब जनता है उसको बढ़िया बेहतर से बेहतर चिकित्सा सुविधा मिले।
जी बिल्कुल सर, अगर हम PMCH की बात करें तो हमारे राज्य का एकमात्र सर्वश्रेष्ठ सबसे प्रतिष्ठित चिकित्सा संस्थानों में एक नाम आता है, तो वो नाम है पटना मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल का। सर, अमूमन तो जितने भी मेडिकल से जुड़े छात्र हैं उनका ये सपना होता है कि फर्स्ट अटेम्प्ट में उन्हें पटना मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल मिले। आप इस प्रतिष्ठित संस्थान में प्राध्यापक हैं और कई वर्षों से अपनी सेवा दे रहे हैं, जानना चाहेंगे ये अनुभव आपके लिए कैसा है?
ये हमारे लिए बहुत ही सुखद है कि मैं आपको बता दूं कि मैं भी एक दिन उन्नीस सौ पचहत्तर में इसी मेडिकल कॉलेज का विद्यार्थी था और विभिन्न आयामों को पार करते हुए उन्नीस सौ छियानवे में मैं असिस्टेंट प्रोफेसर बना प्लास्टिक सर्जरी विभाग में और विभिन्न विषयों में हमने पीजी की डिग्री ली, जनरल सर्जरी में ली, प्लास्टिक सर्जरी में ली, एनेस्थेसिया में ली और सरकार के द्वारा मुझे पटना मेडिकल कॉलेज में उन्नीस सौ छियानवे में असिस्टेंट प्रोफेसर पद पदस्थापित किया गया। उसके बाद विभिन्न सीढ़ियों को चढ़ते हुए मैं मैं बराबर प्राध्यापक बना और उसके बाद हमें मौका मिला कि इस मेडिकल कॉलेज का सेवा करने का और मैं 19 से प्राचार्य हूँ इस पटना मेडिकल कॉलेज का।
जी। आ, सर, मैंने अभी कार्यक्रम की शुरुआत में ही ये जिक्र किया अगर आज के दिन की कुछ विशेष खासियत के बारे में, आज के दिन की जो इम्पोर्टेंस है उसमें एक ये भी था कि आज हम राष्ट्रीय मातृत्व दिवस मना रहे हैं। महिलाएं किसी भी समाज की मजबूत स्तंभ होती हैं और ऐसे में सरकार की बहुत सारी योजनाएं हैं जो भी तमाम गर्भवती महिलाएं हैं उनका प्रसव सुरक्षित हो और उनका जीवन सुरक्षित हो। जानना चाहूँगी आपसे इस बारे में आपको जानकारी अगर हमारे दर्शकों को दे तो।
तो मैं इस संबंध में कहना चाहूँगा कि हमारा भारत सरकार और बिहार सरकार भी खास करके मातृत्व के प्रति बहुत ही सजग है। हमारी आशाएं बहनें जो हैं और एएनएम है, उनको हमारे जो वो डोर टू डोर जाती हैं, जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको विटामिन की गोली, folic acid, vitamin A A की गोली देती हैं और उनको हमेशा ख्याल रखती हैं कि उनको खून का कमी ना हो, तो उनके खान पान के बारे में बताती हैं, क्योंकि एक स्वस्थ माता ही एक स्वस्थ बच्चे को जन्म जन्म दे सकती है और बच्चा हमारा भविष्य है, वही आगे के समय में हमारा देश का निर्माण करे करेगा और अच्छी बातों को इस देश में लाएगा। इसलिए हमारा जो मातृत्व है उस पर ध्यान देना और सरकार ने भी इस पर बहुत जोर दिया है और बहुत सा योजनाएं चल रही हैं मातृत्व के ऊपर कि प्रसव जो है सुरक्षित प्रसव हो, उसको डिलीवरी जो हो वो प्राइमरी हेल्थ सेंटर में हो, उसमें किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं हो, उनका ये जो हीमोग्लोबिन वगैरह ठीक रहे और टाइम टू टाइम हमारी जो एएनएम बहनें हैं और आशा हैं वो गांव-गांव घर-घर जा कर के उसका ये आकलन करती हैं और उनको बताती हैं कि और उनको यहाँ तक कि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र तक ले जाती हैं कि और उनको डॉक्टरों से संपर्क कराती हैं। अब जैसे कि आप जानती हैं कि प्रेगनेंसी है तो टेटवैक का सुई लेना है, डिफरेंट टाइम्स पर जो वैक्सीनेशन लेना है, इसकी वो जानकारी देती हैं। और इतना ही नहीं, आयरन की गोली सरकार ने उपलब्ध कर रखा है जिससे कि उनका हीमोग्लोबिन मेंटेन रहे, खून की कमी ना हो, फोलिक एसिड है ना जो बच्चे के ग्रोथ में काम आता है। तो इस तरह का जो प्रयास है वो आजकल सरकार इस पर बहुत ध्यान दे रही है और ये प्रकार प्रयास बहुत ही सराहनीय है और सरकार चाहती है कि स्वस्थ मातृत्व हो और स्वस्थ बच्चे का जन्म हो, जिससे कि हमारा समाज स्वस्थ हो।
नमस्कार, न्यू इंडिया के इस कार्यक्रम में आपका मैं हूं आपके साथ। इस कार्यक्रम में आज हम बात कर रहे हैं।
जी बहुत अच्छी बात कही कि सरकार बहुत सारे ऐसे प्रयास कर रही है जिसके माध्यम से एक स्वस्थ समाज का निर्माण हो और उसी कड़ी में मातृत्व सुरक्षा सर्वोपरि है। सर, आपसे जानना चाहूँगी कि आपकी विशेषज्ञता है, आप अभी वर्तमान में बतौर प्राध्यापक 2019 से PMCH में हैं, लेकिन इसके पहले भी आपकी पदोन्नति रही कि अन्य विभागों में आप नाला एनएमसीएच में भी आप, आप आपने अपनी सेवा दी है और आपकी विशेषज्ञता की अगर मैं बात करूँ तो आपने प्लास्टिक सर्जरी में आपने कई वर्षों तक अपनी सेवा दी है उस विभाग में, तो क्या बताना चाहेंगे इस बारे में आप?
तो प्लास्टिक सर्जरी के बारे में मैं यही कहना चाहूँगा कि ये विद्या जो है एक नया आयाम लेके आया है और ख़ास करके आज करके युवक युवतियों और को लोगों को वो चाहता है कि सब लोग चाहता है कि आजकल के मटेरियलिस्टिक युग में हम सुंदर लगें, स्वस्थ लगें, हमारा चेहरा अट्रैक्टिव हो और किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं। जैसे कि आप देखती होंगी कि बाल उड़ गया, बाल्डनेस का प्रॉब्लम हुआ,
जी।
बाल्डनेस का प्रॉब्लम हुआ, सर पर बाल नहीं है तो उसके लिए हम लोग ट्रांसप्लांट करते हैं। बहुत सा फेस का सर्जरी करते हैं, दाग शरीर शरीर में दाग हो हो गया उसको दाग हटा करके प्लास्टिक सर्जरी ठीक करते हैं। आपने देखा होगा कि वाइट स्कार हो जाता है जिसको विटिलिगो बोलते हैं, तो वो हमारे समाज में अच्छा नहीं माना जाता है, तो हम प्लास्टिक सर्जन ही उसको हटा करके, विटिलिगो को हटा करके और उसका प्लास्टिक सर्जरी करके उसको ठीक करते हैं, जिससे कि वो बच्चियों की शादी हो जाए, बच्ची अपना सामान्य जीवन जी सके।
जी। बात कर रहे थे प्लास्टिक सर्जरी की, एक ऐसी विधा जिसकी वर्तमान में हम कह सकते हैं कि एक आवश्यकता भी है और लोगों को आ, लोगों को इसके प्रति लेकिन जागरूक होना होगा कि इसके क्या प्रोसेस होते हैं, क्या पूरी प्रक्रिया है, कितना खर्च आता है और क्या किसी भी स्किन डिजीज़ की समस्या से भी क्या समस्त रूप से इससे निदान मिल सकता है, कोई व्यक्ति इससे बिल्कुल निदान पा सकता है। इस विषय में हम चाहेंगे आप विस्तार में हमारे दर्शकों को बताएं।
तो मैं ये बताना चाहूँगा कि प्लास्टिक सर्जरी आज के युग में एक ज़रूरत हो गया है और ये विद्या जो है बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। आपने सुना होगा, देखा होगा कि हमारी फिल्म अभिनेत्रियाँ जो हैं, तारिकाएँ जो हैं, वो प्लास्टिक सर्जरी करा करा करके अपना चेहरा को बदलते रहती हैं, अट्रैक्टिव बना के रखती हैं। तो ये प्लास्टिक सर्जरी का ही then है। प्लास्टिक सर्जरी के द्वारा ही आज आप देख रही हैं कि बहुत सारे लोग अपना चेहरा बदल ले रहे हैं। तो ये प्लास्टिक सर्जरी का विशेषता है और इसकी देन है। तो वस्तुतः प्लास्टिक सर्जरी का जो माने उद्भव हुआ वो से माने first world war, second world war के बाद जो माने हमारे सैनिक घायल हो जाते थे, उनको तरह तरह का घा घाव हो जाता था, चेहरा विकृत हो जाता था, पैर में प्रॉब्लम हो जाता था और उनका ये जो है हड्डी दिखाई पड़ने लगता था।
हम्म।
तो प्लास्टिक सर्जरी का काम ये भी है कि जो एक्सीडेंट कर गए हैं उनका जो मांस नहीं है शरीर बने हड्डी पर, उसको ढकना एक। दूसरा है कि वे हमारे जो युवक युवतियाँ हैं तो आज चाहती हैं कि हम सुंदर लगे और हम लोग का जो टेम्परेचर है, टेम्परेट जोन में हम लोग हैं, टेम्परेचर है तो वो थोड़ा ज़्यादा होता है, उसके कारण थोड़ा सन बर्न होता है। तो उससे बचाव करना, उसको चेहरे को बचाना और चेहरा मेरा काला ना हो इसके प्रति लोगों को रुचि पैदा करना, इसके लिए हम लोग सन स्क्रीन लोशन लगाने के लिए देते हैं। तथा साथ ही साथ आजकल लेजर आ गया है। लेजर से हम लोग चेहरा को, जिसको कि चेहरा जो काला हो जाता है उसको मेडिकल भाषा में मेलाज्मा बोलते हैं, हाइपर पिगमेंटेशन बोलते हैं, उसको लेजर के द्वारा हम लोग बहुत हद तक ठीक कर सकते हैं। इतना ही नहीं, वो चेहरा का हम लोग टाइटनिंग भी कर सकते हैं। टाइटनिंग जैसे चेहरा बने झुर्री टाइप का हो गया तो उसको भी दूर कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें कुछ प्लास्टिक सर्जरी में जन्मजात बीमारियां होती हैं, जैसे कि ओठ कटा हुआ बच्चा पैदा होता है, तालू कटा हुआ बच्चा पैदा होता है, पैर टेढ़ा हुआ बच्चा पैदा होता है।
हम्म।
तो इसकी हमारी जो माताएं हैं वो अभिशाप समझने लगती हैं, परिवार के लोग उनसे घृणा करने लगते हैं। मगर ये प्लास्टिक सर्जरी के द्वारा ये जो ओठ कटे हुए हैं, तालू कटे हुए हैं, आज हम इसको पूर्णतः ठीक कर सकते हैं। और ओठ कटे हुए, तालू कटे हुए आप जानती हैं कि बच्चा बड़ा होने लगता है तो बोलने में दिक्कत होता है, है ना, तो आर्टिकुलेशन जो है भावेल और कॉन्सेंट का नहीं हो पाता है, इसलिए साफ नहीं बोल पाते हैं, नेजल वॉइस होता है। परंतु यदि समय पर उनका सर्जरी कर दिया जाए तो बढ़िया से बोल सकते हैं। साथ ही साथ अपने कक्षा में अपने विद्यार्थियों के साथ समकक्ष होकर के बैठ सकते हैं, काहे कि उनसे इससे उनको इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स नहीं हो। साथ ही साथ जो विकृति है, हाथ का विकृति टेढ़ा हो जाना, माने जन्मजात विकृति पैदा होता है, पैर का विकृति, किसी का आपने देखा हुआ कि पांचों उंगली दो दो तीन तीन उंगली सटा हुआ है, जिसको कि हम लोग मेडिकल भाषा में सिंडेक्टली बोलते हैं। तो आजकल उसको भी हम लोग माने अलग कर देते हैं प्लास्टिक सर्जरी द्वारा और वो अपना नॉर्मल काम करते हैं। तो इस तरह से प्लास्टिक सर्जरी बहुत आगे जा चुका है। और ख़ासकर नए युग की बात करें तो माने हमारी महिलाएं जो हैं, सुंदर संभ्रांत महिलाएं चाहती हैं कि बहुत सा।
अनवांटेड फैट हो जाता है, माने चेस्ट में, ब्रेस्ट में, पेट में, थाई में, तो उसको भी हम लोग लेजर के द्वारा, लाइपोसक्शन के द्वारा उसको हटाते हैं। साथ ही साथ चेहरे का जो सर्जरी जो हम लोग करते हैं, टाइटनिंग करते हैं, हर तरह का करते हैं, इवन की ब्रेस्ट सर्जरी भी करते हैं, ब्रेस्ट को टाइट करना, ब्रेस्ट को छोटा करना, इस तरह का इसमें आता है। साथ ही साथ हर तरह का जो दाग हो जाता है, पैदाइशी कुछ दाग देखे हुएगा, काला काला दाग हो जाता है बच्चे को, तो उसको हम लोग प्लास्टिक सर्जरी के द्वारा उसको हटा देते हैं। तो ये प्लास्टिक सर्जरी का आयाम जो है बहुत आगे जा चुका है। और इसके लिए पहले हम लोग जब विद्यार्थी हुआ करते थे, प्लास्टिक सर्जरी विभाग में जब पढ़ते थे तो उतना अवेयरनेस नहीं था, मगर अभी मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी लोग और युवक युवती आते हैं कि हमको बाल उगाना है, तो हमको ये दाग हटवाना है, तो हमको थोड़ा और लुक बेटर करना है, तो इस तरह का जागरूकता बहुत बढ़ी है।
जी सर, जानना चाहूँगी कि सिर्फ सौंदर्य के लिए ही नहीं, सौंदर्यीकरण के लिए ही नहीं, बल्कि आपको स्वस्थ और सुडौल बनाने के लिए भी प्लास्टिक सर्जरी वर्तमान के दिनों में बहुत कारगर सिद्ध हो रहा है। अ, सर जानना चाहूँगी कि प्लास्टिक सर्जरी आप में आपकी विशेषज्ञता है, आपको इसके प्रति इतनी रुचि कैसे आई, कैसे आपने इसी विधा का चुनाव किया?
मैं सर्जरी में एमएस किया, समझिए ना, उसके बाद में मैं इस विषय के प्रति, मैं जब इसके वार्ड में जाया करता था, मैं पटना मेडिकल कॉलेज का विद्यार्थी रहा हूँ, तो देखता था कि प्लास्टिक सर्जरी वार्ड में गजब गजब चीज़ देखता था कि हाथ में कोई डिफेक्ट है तो इसको नाक से जोड़ दिया गया, तो एक अजीब उत्सुकता होती थी कि ये कौन विद्या है, है ना, अनछुआ अनदेखा। तो उसी के कारण और संजोग से हमें उसमें पीजी की एडमिशन मिल गई, तो मैं उसके तरफ आकर्षित हो गया। और आज मैं अप, मैं अपने विद्यार्थियों को ये बताता हूँ, और ये बहुत खुशी की बात है कि बिहार में आठ मेडिकल विद्यार्थियों का पीजी स्टूडेंट का मैं एडमिशन लेता हूँ, उनको पढ़ाता हूँ। और इतना ही नहीं, वो बाहर के, केरल के, आगरा के, दिल्ली के, बॉम्बे के विद्यार्थी आकर के मेरे यहाँ प्रशिक्षण प्राप्त करते हैं और एमएस की डिग्री के लिए वो अप्लाई करते हैं।
ये जो सर्जरी होती है, जैसे आपने कहा कटे हुए होंठ या फिर किसी प्रकार की शारीरिक विकृति है, सिर्फ सौंदर्य ही नहीं, इससे भी निदान पा सकता है कोई भी व्यक्ति। मैं जानना चाहूँगी कि सर PMCH में क्या खर्च आएगा, कोई व्यक्ति अगर आना चाहता है वो किससे संपर्क करे, किस विभाग में जाए और कैसे वो इन सुविधाओं का लाभ उठा सकता है?
तो मैं आपको ये बता दूं कि प्लास्टिक सर्जरी विभाग जो है PMCH में फुल फ्लेज विभाग है। इसके अपना आउटडोर है, अपना इसका इमरजेंसी है और 24 घंटा इमरजेंसी सेवा और डॉक्टर हमारे उपलब्ध होते हैं। तो इसमें जो विशेष सेवाएं देते हैं हम लोग आउटडोर प्रतिदिन करते हैं, छः दिन करते हैं, रविवार छोड़ करके। तो आउटडोर में जो भी मरीज प्लास्टिक सर्जरी से संबंधित था आ करके रजिस्ट्रेशन करा करके हमारे चिकित्सक वहाँ उपलब्ध रहते हैं, उनसे वो दिखला सकते हैं, राय ले सकते हैं। उसके बाद उनका यदि ज़रूरत हुआ तो जांच करवा करके हर तरह से उनको सेफ रखते हुए उनका हम लोग सर्जरी करते हैं।
जी।
एक बात। दूसरी बिंदु ये है कि हम लोग का 24 घंटा इमरजेंसी चलता है राजेंद्र सर्जिकल ब्लॉक में PMCH के। तो कोई भी माने एक्सीडेंट का केस आ गया, कभी-कभी देखते हो कि चेहरा उड़ गया, बाल जो ये जो धान का मशीन होता है उसमें बाल जो है पकड़ा गया और पूरा स्काल्प जो है ये हट जाता है ना। तो महिलाओं के लिए तो बहुत ये दिक्कत वाली बात है।
हम्म।
तो उसको हम लोग रिपेयर करते हैं, ठीक करते हैं। प्लस चेहरा जो उड़ गया या जो भी पार्ट डिफेक्ट हो गया उसको हम लोग इमरजेंसी में उसको ले जा कर के हमारे डॉक्टर्स रहते हैं और उसको ठीक करते हैं तत्परता से। साथ ही साथ यदि मल्टीपल इंजरी हुआ तो हम लोग ऑर्थोपेडिशियन, आई के डॉक्टर इस सब के साथ मिल करके मल्टी ट्रॉमा जिसको बोलते हैं कि एक रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट हुआ तो उसमें हम लोग प्लास्टिक से मिल करके और उस मरीज को एक ही सीटिंग में चाहते हैं कि उसको बेहतर से बेहतर सुविधा मिले और सब तरह का जो विकृति है उसको हड्डी भी जोड़ दिया जाए, ऊपर से मांस भी चढ़ा दिया जाए, चमड़ा भी चढ़ा दिया जाए और इस तरह से उसको नॉर्मल लाइफ में हम लोग जल्दी लाने का कोशिश करते हैं। तो ये प्लास्टिक सर्जरी का ये एडवांटेज है।
जी सर, जानना चाहूँगी कि आपने एमबीबीएस किया, आ, मेडिकल में आना, मेडिकल में इसका चुनाव करना, इसकी रुचि आपको कैसे हुई? बचपन से ही क्या आपने ये सोचा था, आपने तय किया था कि आपको एक डॉक्टर बनना है?
जब मैं स्कूल में था तो होता है कि हर समय कोई विषय का उस समय चार्मिंग होता है, कोई इंजीनियर बनना चाहता है, कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई वकील बनना चाहता है, कोई आईएएस बनना चाहता है। तो उसी लिहाजन हम लोग ने अपना मेहनत किया और मेडिकल का एग्ज़ाम दिया तो उसमें सिलेक्शन हो गया। तो मेरा सिलेक्शन पटना मेडिकल कॉलेज में हुआ, तो मैं उसको अपना कंटिन्यू कर गया। चूँकि ये बिहार का बहुत ही प्रतिष्ठित मेडिकल कॉलेज है और इसमें आज ये मेडिकल कॉलेज अपना सौवां साल मनाने जा रहा है 1925 में। तो ये बहुत ही यहाँ से एक से एक बड़े-बड़े विद्वान टीचर लोग जो कि अभी भी इंग्लैंड अमेरिका में काम करते हैं, तो यहाँ का ये रुतबा है कि यहाँ के यदि आप चले जाइए और बोलिए कि मैं पटना मेडिकल कॉलेज से आया हूँ तो आपको एक अलग रिगार्ड मिलेगा।
जी।
तो यहाँ के विद्यार्थी चारों तरफ फैले हुए हैं। कभी-कभी हम लोग को मौका मिलता है, जैसे सीनियर होने के कारण मुझे मैंने बाहर बाहर इंस्पेक्शन के लिए जाना पड़ता है, तो वहाँ देखते हैं कि मेरे विद्यार्थी वहाँ काम कर रहे हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो ये देख करके हमें बहुत खुशी होती है कि हम लोग ने जो विद्यार्थी दिया है, पैदा किया है, वो समाज का बेहतर से बेहतर सेवा कर रहा है।
जी।
और ये आजकल का ज़रूरत है कि हेल्थ सेक्टर को हम लोग मजबूत करें। आपने हाल ही के दिनों में देखा होगा कि कोरोना ने किस तरह से अपना तांडव मचाया और किस तरह से हमारे लोग परेशान रहे। तो कोरोना को भी भली भांति पटना मेडिकल कॉलेज ने कंट्रोल किया, मेहनत करके, जांच करके, उसका इलाज करके, और सरकार इसमें हम लोग को बहुत ही सहयोग किया और हमेशा गाइड दिया। और अभी भी देख रहा हूँ कि कोरोना का ये बढ़ रहा है, केसेज बढ़ रहे हैं, तो हम लोग चौकस हैं।
चौथा वेरिएंट आ रहा है जी।
और पिछला बार जिस तरह से हम लोग ने बखूबी मैंने कोरोना को कंट्रोल किया, इस बार भी उम्मीद करते हैं कि हम लोग कोरोना को मैंने अच्छे से कंट्रोल करेंगे और अपने जो बिहारवासी हैं और जो हम लोग के समाज के जो अफेक्टेड लोग हैं उनको ज़्यादा तकलीफ़ ना हो, उनको किसी तरह का दिक्कत ना हो, इसकी हम लोग पूरा ख्याल रखेंगे और उनका समुचित प्रोटोकॉल के अनुसार इलाज करेंगे।
जी। आ, सर आपने कहा पीएमसीएच तत्पर है, प्रयासरत है। आ, बीते समय में भी बहुत मजबूती से लोगों की पीएमसीएच ने सेवा दी और लोगों का इलाज किया। वर्तमान में भी कोविड फोर जो है चौथा वेरिएंट है, देश में उसके केसेस बढ़ रहे हैं, पाए जा रहे हैं, इसको लेकर के भी पुख्ता इंतजामात हैं पीएमसीएच में।
जी जी।
तो जानना चाहूँगी कि चिकित्सकीय जो प्रणाली है, जो पद्धति है, उसमें हर रोज़ एक नए बदलाव, नई तब्दीली आ रही है, नई चीज़ें एडवांसमेंट हो रही है। मैं जानना चाहूँगी पीएमसीएच में वर्तमान के दिनों में क्या एडवांसमेंट हुई है जिससे आमजन उसका लाभ उठा पाएंगे?
तो जैसे मैं कोरोना का ही बात करूं तो आपने देखा होगा टीवी पर, उसमें देखा होगा कि लोग ऑक्सीजन के लिए बहुत परेशान थे, ऑक्सीजन नहीं मिलता था, कंधे पर लाद करके सिलेंडर साथ में ले करके घूम रहे हैं, कभी-कभी ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा है। तो सरकार ने हमारे पीएसए प्लांट ऑक्सीजन का भरपूर व्यवस्था कर दिया है कि किसी भी मरीज को हर एक बेड पर ऑक्सीजन पहुंचा दिया गया है कि किसी भी मरीज को यदि ऑक्सीजन की कमी हो, सेचुरेशन कम हो, तो उसको हम लोग तुरंत उसको पूर्ति करें।
जी।
एक सुविधा। दूसरी सुविधा है कि हम लोग यदि उसका जो साइड इफेक्ट होता है कोरोना का, जैसे बहुत सा हुआ कि हार्ट का थोड़ा सा देखा गया है कि उसमें प्रॉब्लम बढ़ जाता है, किडनी वगैरह से संबंधित या उसके साथ साथ जो बीमारियां जो होती हैं वो एग्जर्वेट कर जाती हैं। और कोरोना में एक बहुत बड़ी ज़रूरत की चीज़ है कि यदि हम लोग माने बिहार में खासकर इंडिया में इम्यूनिटी को बढ़ा के रखें तो उसका प्रकोप बहुत कम होता है, ये देखा गया है।
हम्म।
तो हम लोग अपना इम्यूनिटी को बढ़ावें, हम लोग माने ये जो कोरोना का प्रोटोकॉल है, माने डिस्टेंसिंग बना के रखें, लोगों से थोड़ा दूरी बना के रखें, मास्क पहने, सैनिटाइज़र का यूज करें। तो हैबिट को थोड़ा बदलना होगा और वो हैबिट को बदलने से हम लोग बहुत कुछ हद तक उसको रोक पा सकते हैं।
जी सर, बीते कई वर्षों से आप बतौर प्राध्यापक यहाँ पर पदोन्नत हैं पटना मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल में। जानना चाहूँगी सर, जो छात्रों के साथ, छात्र या जो छात्राएं हैं उनके साथ जो आपका इंटरेक्शन होता है वो अनुभव आपके लिए कैसा है?
देखिए, ये हम लोग का ये, ये, ये हमेशा से ये इच्छा रही है और हम लोग का ये माने ये, ये भी रहता है कि हमारे जो भी विद्यार्थी यहाँ से निकले वो अच्छे निकले, क्योंकि हम लोग बेस्ट मेडिकल स्टूडेंट का सिलेक्शन करते हैं, मेरिट के आधार पर यहाँ सिलेक्शन होता है। तो उनको अच्छी से अच्छी पढ़ाई, अच्छी से अच्छी ट्रेनिंग, हर तरह का सुविधा हम लोग देने का कोशिश करते हैं, उनको इनकरेज करते हैं। और मैं देखता हूँ कि हमारे बच्चे पीजी वगैरह करते हैं और यहाँ तक कि सुपर स्पेशलिटी में जैसे किडनी हुआ, गैस्ट्रोएंटरोलॉजी हुआ, न्यूरोलॉजी हुआ, नेफ्रोलॉजी हुआ, न्यूरो सर्जरी हुआ, है, पीडियाट्रिक सर्जरी हुआ, इसमें काफ़ी संख्या में जा रहे हैं और लोगों का सेवा कर रहे हैं। और ख़ास करके इंडिया में जो ऐसे इंस्टीट्यूट है उसमें उनका सिलेक्शन हो रहा है, एडमिशन हो रहा है और वो अपना कोर्स पूरा कर रहे हैं। साथ ही साथ कुछ लोग बाहर भी चले जाते, विदेश भी चले जाते हैं तो विशेष ज्ञान के लिए।
हम्म।
तो ये एक बहुत अच्छी परंपरा है और मैं ये कहना चाहूँगा कि मेडिकल साइंस बिहार में बहुत सजग है और हम लोग बहुत अच्छे चिकित्सक यहाँ उपलब्ध हैं, मरीजों को कोई दिक्कत नहीं है और हर तरह के अच्छे विशेषज्ञ आपको उपलब्ध हैं।
आ, सर, ये जानना चाहूँगी जो छात्र और छात्राएं हैं आ, उनमें किसकी अनु, अगर मैं अनुपात की बात करूँ तो मेडिकल क्षेत्र में क्या लगता है आपको, लड़कियां ज़्यादा अच्छा कर रही हैं या फिर लड़के, या दोनों ही बराबर कर रहे हैं?
तो मैंने ये आपके लिए खुशी की बात है कि अभी हाल के दिनों में चूँकि मैं एडमिशन भी लेता हूँ प्राचार्य होने के नाते, तो अभी मैं देख रहा हूँ कि लड़के के बराबर लड़कियों की संख्या आ गई है, एक बात।
हम्म।
दूसरा बात है कि लड़कियाँ ज़्यादा अच्छा कर रही हैं। अब जैसे कि हाल में हमने कॉलेज फाउंडेशन डे मनाया, जो होता है अपना कॉलेज का वार्षिक उत्सव, उसमें एक एक लड़कियों ने छः छः मेडल, सात सात मेडल प्राप्त किया, लड़कों से ज़्यादा मेडल प्राप्त किया और वो मेडल जो टॉप होते हैं उस विषय में उन्हीं को दिया जाता है।
जी।
तो ये बहुत ही सुखद बात है, हमारी बच्चियाँ बहुत आगे आ रही हैं, they are very talented और वो किसी से कम नहीं।
तो जानना चाहूँगी कि सरकार आ, हमारी चूँकि बिहार की जो पॉपुलेशन है वो बहुत अधिक है और स्वास्थ्य जो सेवा केंद्र हैं वो निश्चित है, ऐसे में जो लोगों की जो भीड़ होती है वो स्वास्थ्य के सेवा केंद्रों पर इकट्ठा हो जाती है, तो कई कभी कभार ऐसा हो जाता है कि उनको देख पाना और तमाम उनको संतुलित कर पाना थोड़ा सा एक चैलेंजिंग हो जाता है। ऐसे में सरकार ने प्रारंभिक इलाजों के लिए, प्रारंभिक अगर आपको कोई बीमारी है उस परेशानियों के लिए अन्य भिन्न भिन्न स्वास्थ्य सेवा केंद्र भी स्थापित किए हैं। कुछ आप इसके बारे में बताना चाहेंगे जिससे हमारे दर्शकों को लाभ हो कि वो अगर छोटी मोटी कुछ दिक्कतें या परेशानियां हैं तो वो किन केंद्रों पर जाकर अपना इलाज करवा सकते हैं?
अभी मैं आपको बता दूं कि सरकार ने मिशन 60 के तहत हमारे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र जो है उसको मजबूत किया है, उसमें बेडों की संख्या बढ़ाई गई है, वहाँ मरीज भर्ती हो सकते हैं और डॉक्टरों का रहना सुनिश्चित किया गया है। डॉक्टर रहेंगे तभी इलाज होगा और साथ ही साथ जो बेसिक जो बीमारियां हैं उनका इलाज उसी स्तर पर हो जाए, उसका भीड़ PMCH में नहीं आवे, उसका भीड़ रेफरल हॉस्पिटल में भी उसका लोड नहीं पड़े, इसलिए सरकार ने हर तरह का और इवन की दवाइयाँ भी मुफ्त में सरकार दे रही है, हर तरह की दवाई। अभी हमारे पास छः सौ ग्यारह तरह की दवाइयाँ उपलब्ध हैं, तो सरकार दवाई भी दे रही है, डॉक्टरों को सुविधा भी दे रही है टाइम से, और प्लस जांच की भी सुविधा उपलब्ध है। और जो बीमारी है उसको वो लोग जो है, माने हम लोग का यही एम है कि उसको पीएचसी लेवल पर उसको माने ठीक कर दिया जाए। साथ ही साथ मैं बता दूं कि रेफर ये जो रेफरल हॉस्पिटल या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, इसमें सरकार ने एक्सरे, अल्ट्रासाउंड और इवन की आईसीयू की भी सुविधा बहाल कर रखी है। यदि किसी को आईसीयू का ज़रूरत है, वेंटिलेटर का ज़रूरत है, तो उसको उसी लेवल पर वो सुविधा उपलब्ध हो जाएगी। तो ये सरकार का बहुत ही सराहनीय कदम है और हमारे स्वास्थ्य मंत्री महोदय ने इस पर बखूबी बहुत ध्यान दिया है और इसी का परिणाम है कि स्वास्थ्य सेवाएं बेहतर से बेहतर हो रही है। सब लोग अलर्ट मोड में हैं। मैं आपको बता दूं कि ये पटना में ही हड्डी का अलग से अस्पताल है जो कि शास्त्री नगर में है, है ना। तो और आँख का अलग से स्पेशलाइज हॉस्पिटल राजेंद्र नगर में है।
और हृदय रोग का अलग से अस्पताल इंदिरा गांधी हृदय रोग संस्थान है।
हम्म।
प्लस गर्दनी बाग में भी स्पेशलाइज्ड ट्रीटमेंट मैंने किया जाता है। और साथ ही साथ हर तरह के जांच की सुविधाएं हर सेंटर पर, हर हॉस्पिटल में उपलब्ध है। और मरीजों को प्रकार सरकार का प्रयास है कि ज़्यादा से ज़्यादा दवाई उनको जो ज़रूरत है मुफ्त में दिया जाए, जिससे कि वो अपना ट्रीटमेंट डिसकंटिन्यू नहीं करें, पैसे के अभाव में, इलाज के अभाव में नहीं करें। तो ये एक बहुत ही सरकार का सार्थक कदम है और इसका रिजल्ट भी आ रहा है।
हम्म। सर, अगर छात्रों के बारे में अगर आपसे कुछ जानना चाहूँ जो मेडिकल में आना चाहते हैं, मेडिकल करना चाहते हैं, उनके लिए आप क्या मैसेज, क्या संदेश देना चाहेंगे?
तो मैं यही कहना चाहूँगा कि चूँकि मेडिकल में एडमिशन थोड़ा विषम है, टफ है, तो आप विद्यार्थियों से मैं ये निवेदन करूँगा, अनुरोध करूँगा कि ये आप लोग जो है मेहनत करें और जो बेसिक चीज़ है एनसीईआरटी की बुक्स है और जो सिलेबस है उस सिलेबस को कंप्लीट करें और ईमानदारी से आठ दस घंटा पढ़ें, तो आप निश्चित रूप से आ जाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी।
क्योंकि सरकार ने इधर हाल के वर्षों में सीट भी बढ़ाई है।
हम्म, जी। आ, सर, जानना चाहूँगी कि स्वास्थ्य केंद्रों की अगर मैं बात करूं कि आप उसमें PMCH जो सबसे प्रतिष्ठित संस्था, आप वहाँ पर प्राध्यापक हैं और हमारा स्वास्थ्य ही कहते हैं कि हमारा सबसे बड़ा धन है जिसे हम चाहें तो अपने एफर्ट से, अपने प्रयास से हम अर्जित कर सकते हैं। अ, ऐसे में आप तमाम जो हमारे दर्शक हैं उन्हें क्या आप संदेश देना चाहेंगे कि खुद को क्या करें जिसकी वजह से वो स्वस्थ रहें और ख़ास तौर से ये जो कोरोना महामारी आ रही है उसमें अपना विशेष ध्यान रखें?
तो मैं दर्शकों को कहना चाहूँगा कि हम लोग का जो रूटीन लाइफ है, चूँकि ये आप जान रही हैं कि भाग दौड़ का ज़िंदगी बहुत बहुत हो गया है, तो कम से कम हम लोग अपना मॉर्निंग वॉक ज़रूर करें और योगा जहाँ तक हो सके योगा करें, जिससे कि बहुत से बीमारियों को हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, अपना स्मरण शक्ति को बढ़ा सकते हैं। योगा करें, मॉर्निंग वॉक करें, प्लस अपना दिनचर्या जो है वो एक लाइफ स्टाइल को फिक्स कर लें और उसी हिसाब से वो करें और जो खान पान है उसको बहुत संतुलित रखें। अब बाहर में पार्टी मना रहे हैं, खा रहे हैं तो खा रहे हैं, इस तरह का मैंने हैबिट को रोकें। ठीक है, पार्टी चलती है, मगर मगर जो हो सीमित मात्रा में हो और एक रूटीन लाइफ और एक हेल्दी डाइटरी हैबिट के थ्रू हो। और काहे कि स्वस्थ रहना बहुत ज़रूरी है और स्वस्थ रहने के लिए आप शरीर एक समझिए कि मशीन है, उसको जिस ढंग से आप रखिएगा, जितना उसको हिफाजत कीजिएगा, जितना उसको चलाइएगा जिस ढंग से, उस ढंग से वो काम करेगा।
बहुत अच्छी बात कही कि हमारा शरीर है एक मशीन की तरह है जिसकी मेंटेनेंस हमें खुद ही करनी है। सर, आप हमारे कार्यक्रम में आए, आपने इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमारे साथ साझा की, अपना कीमती वक्त दिया, इसके लिए आपका हम तहे दिल से धन्यवाद करते हैं।
धन्यवाद।
हमारी बातचीत हुई हमारे आज के खास मेहमान से। अब वक्त हो चला है आपको अलविदा कहने का, लेकिन जाने के पूर्व हमारी ये गुजारिश होती है आपसे कि आप अपने विचार हम तक ज़रूर पहुंचाएं और इसके लिए आपको नोट करना होता है हमारा पता। तो फटाफट उठाएं कागज़ और कलम, नोट करें हमारा पता। हमारा पता है निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र, फ्रेजर रोड, पटना आठ शून्य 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 एक। हमारा ईमेल एड्रेस है D D K Patna at Gmail dot com.